नमस्कार सभी को राम राम। जो लोग इस वीडियो को बाद में भी देखेंगे उनको भी राम राम। मेरी Security forces को एक बार फिर से मुबारकबाद दीजिए, क्योंकि हमारी Security forces ने एक बार फिर से ये साबित कर दिया है कि आतंकवाद के लिए कश्मीर के अंदर जगह नहीं है। आज सुबह तड़के Shopian इलाके में एक एनकाउंटर शुरू हुआ, जिसके अंदर खबर आ रही थी कि 102 आतंकी हैं। अभी भी एनकाउंटर जो है ख़त्म नहीं हुआ है, ऑपरेशन जारी है। इसी एनकाउंटर के अंदर जो है एक आतंकवादी जो है मारा गया है। तो इमरान खान नियाज़ी, ये जो आतंकवादियों को समर्थन देना और आतंकवादियों को कश्मीर में भेज के इनकी इन कुछ युवाओं का दिमाग के अंदर जो है आतंकवाद भरने का काम ख़त्म कर दे, क्योंकि इमरान खान नियाज़ी यो तो जो तेरे आतंकवादी भेजे हुए होते हैं वो भी यहाँ पे मारे जाते हैं, और यहाँ पर जो तुम्हारी सोच के आतंकी बनते हैं वो भी मारे जाते हैं। मैं आपको इस खबर के बारे में बता दूं, Shopian इलाके में एनकाउंटर हुआ, Security forces को एक बड़ी कामयाबी हाथ लगी है और एक आतंकवादी इसके अंदर जो है मारा गया है। ये जो आतंकवादी मारा गया है इसकी उम्र सिर्फ 23 साल थी और मुजीब नाम था इसका, और ये रहने वाला कुलगाम का है, आ, Mujeeb Lone. और 23 साल की उम्र, छोटी सी उम्र, लेकिन पता नहीं कब से ये आतंकवाद इसके दिमाग में चल रहा था। ये नौ दो हज़ार इक्कीस के ही आ, साल में ये मिसिंग हुआ था और 9 तारीख को, और इसी बीच में जो है ये आतंकवाद का रास्ता इख्तियार कर गया। यानी कि पिछले ही महीने ये मिसिंग हुआ था और पिछले ही महीने में सिर्फ एक महीना भी ये सस्टेन नहीं कर पाया और उसी में जो है आतंकवाद का इसने सहारा लिया था और बाद में इसकी क्या हशर हुआ वो आपके सामने ही है। इसलिए बार बार ये कहा जाता है कि आतंकवाद के रास्ते में कुछ नहीं रखा है। अगर आप आतंकवाद का रास्ता इख्तियार करते हैं तो आपके पास सिर्फ़ और सिर्फ या तो मौत है या फिर आपको आपको जो है पकड़ा जाता है। तो इसलिए ऐसा काम ही ना करें जिससे आपके शहर का नाम ख़राब हो, आपके परिवार का नाम ख़राब हो, आपके आपके जिस जगह के आप रहने वाले हो वहाँ का नाम ख़राब हो। देखिए, अब ये छोटा सा लड़का 23 साल का और इसने आतंकवाद का रास्ता, यही 23 साल की उम्र में ये क्रिकेटर बन सकता था, फुटबॉलर बन सकता था, एक अच्छा पढ़ाई लिखाई करके एक टीचर बन सकता था, लेकिन इसने क्या सोचा, बंदूक। और इसको इसके दिमाग में ये बंदूक भरने वाले जो भी लोग थे, शायद इनके परिवार को भी नहीं पता चला कि इनके बेटे के दिमाग में क्या भरा जा रहा है। अगर इनके परिवार को पता होता तो कम से कम इसको रोक लेते, लेकिन पता नहीं परिवार भी किस आराम की नींद सोया हुआ था कि उनको समझ ही नहीं आया कि उनका बेटा किस रास्ते में चल पड़ा है। इसीलिए कहा जाता है कि बच्चों की पढ़ाई लिखाई अच्छी कराएं ताकि उसके दिमाग में गलत चीज़ों की जगह अच्छी चीज़ें भरी जाएं। मुझे लगता है कि इसको बचपन से ही कुछ इसकी ग्राउंडिंग ऐसी हुई जहाँ पर ये जाता रहा, जिनसे मिलता रहा और उसके बाद इसने आतंकवाद का रास्ता इख्तियार कर लिया। लेकिन ये 23 साल की उम्र में एक अच्छा व्यक्ति भी बन सकता था, लेकिन इसने बुरा रास्ता इख्तियार किया, बुरे रास्तों पे चला, बुरे काम किया और नतीजा उसका आपके सामने है। ये आतंकी मारा गया है। मैं Security forces को एक बार फिर से मुबारकबाद दूंगा। ऑपरेशन अभी ख़त्म नहीं हुआ, ऑपरेशन ख़त्म होने तक हम आपको पूरी जानकारी देंगे। और मैं एक बार फिर से इस वीडियो के माध्यम से सभी को कहूँगा कि तिरंगा झंडा और इंडियन आर्मी जिंदाबाद, Jammu Kashmir पुलिस जिंदाबाद ज़रूर लिखें, क्योंकि हमारे director general of police Dilbag Singh ji और कश्मीर के आईजी विजय कुमार जी लगातार इन आतंकियों के ऊपर स्ट्राइक किए हुए हैं और एक एक आतंकवादी को जो है उसकी सही जगह हमारी Security forces दिखा रही है। तो मेरे साथ इंडियन आर्मी जिंदाबाद, भारत का झंडा ज़रूर वीडियो के कमेंट सेक्शन में लगाएं। धन्यवाद सभी को, राम राम।